हाय फ्रेंड्स, होप सो आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरे एक न्यू वीडियो में आपका स्वागत है एंड आज इस वीडियो में आपको डिटेल एनालिसिस करने वाला हूँ 2022 सिलेबस एंड 2016 सिलेबस के बीच में। बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास बहुत सारे डाउट्स है, लाइक कि न्यू सिलेबस का आपके ऊपर क्या इंपैक्ट आने वाला है, आपको ओल्ड सिलेबस में अपने एग्जाम देने चाहिए नहीं देने चाहिए, आपको वेट करना चाहिए, आपके कैंपस पे क्या इंपैक्ट आने वाला है। तो सारी चीजें इन डिटेल में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। तो आप एट द एंड तक वीडियो जरूर देखना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो एंड बेल आइकन को प्रेस जरूर करना, बिकॉज सारे वीडियोज के अपडेट आपको मिलते रहेंगे और आपके सब्सक्राइब करने से मुझे बहुत सारा मोटिवेशन मिलेगा। तो मेरे लिए भी इंपॉर्टेंट है एंड आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले। एंड हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। मैं से, मैं करता हूँ अपनी स्क्रीन शेयर आपके साथ और हम इस वीडियो को करते हैं start. So just wait for few seconds. ये है, ये मैंने ऑलरेडी ये चार्ट बनाया है सिलेबस कंपैरिजन का। सिलेबस 2022 एंड सिलेबस 2016 हम दोनों को अभी कंपेयर करने वाले हैं। तो please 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 at the end तक तो जरूर देखना। आप चाहे फाउंडेशन में हो, इंटर में हो या फाइनल में, आपको सारी वीडियो को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, कंप्लीट वीडियो को। अगर हम बात करें फाउंडेशन लेवल की, तो फाउंडेशन लेवल में पहले भी चार सब्जेक्ट थे, अब भी, भी चार सब्जेक्ट है, बट इस चार सब्जेक्ट में थोड़े बहुत चेंजेस किए गए। जैसा कि मैं बात करूँ लॉ के पेपर में, तो पहले जो हमारा था लॉ में fundamental of law and ethics, तो अब, अब इन्होंने इथिक्स के पेपर को हटा दिया है और अब इन्होंने उसके पे बिजनेस कम्युनिकेशन को इंसर्ट किया है। तो ये एक मेजर चेंजेस है फाउंडेशन लेवल पे। इसके अलावा अगर हम बात करें अगर फाइनेंशियल अकाउंटिंग की, आप जैसे fundamental of business and cost accounting को इन्होंने इंसर्ट किया है, पहले था फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग, तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे कोई चेंजेस है। यहाँ पे बस एक ही ऑब्जेक्टिव इसके पीछे हो सकता है। पहले अकाउंटिंग वर्ड था तो एक स्पेसिफिक वर्ड नहीं था, अकाउंटिंग में बहुत सारे होते हैं, फाइनेंशियल कॉस्ट मैनेजमेंट, तो अब इन्होंने उसको स्पेसिफाई कर दिया है फाइनेंशियल एंड कॉस्ट अकाउंटिंग, तो ये इसके पीछे एक रीजन हो सकता है। बाकी जब सिलेबस आएगा तो हमें इसके बारे में और चीजें मालूम चलेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो मैथ वाले जो सब्जेक्ट है उसमें मैथ एंड स्टैटिस्टिक्स में कोई चेंजेस नहीं है। Fundamental of business economics and management, और पहले था fundamental of economics and management, तो यहाँ पे भी मुझे नहीं लगता बहुत मेजर चेंजेस आने वाला है। तो फाउंडेशन लेवल पे एक ही है जो सबसे मेजर चेंजेस है, वो आपका बिजनेस कम्युनिकेशन का। ये एक, अब इसका डिपेंड करता है इसके वेटेज कितनी आती है, तो उसके बारे में हम बाद में भी बात करेंगे कि कब तक ये सारी चीजें आने, आने वाली है। अभी हम बात करते हैं अब नेक्स्ट इंटरमीडिएट लेवल पे। तो इंटरमीडिएट लेवल पे काफी सारे चेंजेस है और काफी सारे चेंजेस आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है। जैसे अगर मैं बात करूँ बिजनेस लॉ एंड इथिक्स, तो पहले था लॉ एंड इथिक्स, तो मुझे लगता है इसमें दो तीन चैप्टर ऐड ऑन हो सकते हैं और दो तीन चैप्टर पहले से हट सकते हैं। इसके अलावा फाइनेंशियल अकाउंटिंग में बात करें तो कोई चेंजेस नहीं है। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्सेशन को इन्होंने मर्ज कर दिया है, पहले हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होते थे, अब इन्होंने दोनों को मर्ज कर दिया। तो मुझे लगता है इसका वेटेज अब फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स का होने वाला है। लेकिन पॉइंट वाली बात यह है कि यहाँ पे अगर मार्क्स भी इन्होंने कम किया है तो सिलेबस कंटेंट भी कम होना चाहिए। तो किस चैप्टर्स को रखते हैं और रिमूव करते हैं वो एक मैटर करता है। अगर सेम सिलेबस को अगर 50-50 मार्क्स में किया गया तो स्टूडेंट के ऊपर एक बर्डन होने वाला है। अगर आपको 200 नंबर का सब्जेक्ट 100 नंबर में पढ़ाया जा रहा है तो आपके लिए तो एफर्ट डबल हो गया एक तरीके से। तो ये एक कहीं ना कहीं निगेटिव पॉइंट होने वाला है कि अगर इस सिलेबस में 50-50 मार्क्स के साथ सेम वेटेज को लेके जाते हैं तो। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो पहले भी ऑपरेशन मैनेजमेंट था एंड स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट था, तो अभी भी operation management and strategic management है, यानी ओ एम एस एम का सब्जेक्ट अभी भी है। Cost accounting, cost accounting same है। कॉर्पोरेट अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग पहले भी थे, कंपनी अकाउंट्स एंड ऑडिट, तो मुझे नहीं लगता इसमें कोई मेजर चेंजेस है। Financial management and business data analytics, यहाँ पे देखो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सिलेबस तो आपका पहले था ऑलरेडी यहाँ पे, अब इन्होंने बिजनेस डाटा एनालिटिक्स को इन्होंने नया इंसर्ट किया है, तो यहाँ पे इसका वेटेज मुझे जहाँ तक लगता है 50 मार्क्स तक का होगा बिजनेस डाटा एनालिटिक्स का, और उसके अकॉर्डिंग अब इसके कंटेंट क्या है, इसके इंपॉर्टेंस क्या है, वो ओवर द टाइम ही हमें मालूम चलेगा। मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक न्यू सब्जेक्ट इन्होंने इंसर्ट किया है कटौती करके, जैसे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेशन को मर्ज करके वहां से इन्होंने 50 मार्क्स सेव, 100 मार्क्स का एक पेपर इन्होंने सेव कर लिया और उसके यहाँ पे इन्होंने मैनेजमेंट अकाउंटिंग को इंसर्ट किया। तो जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग का जो पेपर होने वाला है वो आपके केस स्टडी बेस्ड पेपर होने वाला है, यहाँ पे कैलकुलेशन बेस्ड नहीं होने वाला है। रीजन क्या है, बिकॉज कॉस्ट अकाउंटिंग आपके ऑलरेडी पेपर नंबर 8 है, तो मुझे लगता है कॉस्टिंग के सारे प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट ये पेपर नंबर 8 में डाल देंगे और पेपर नंबर जो 12 होने वाला है आपका वो detail analysis case study based होने वाला है। तो ये एक मेजर चेंजेज आया है यहाँ पे। तो एक मैनेजमेंट अकाउंटिंग हो गया और दूसरा आपका बिजनेस डाटा एनालिटिक्स हो गया, तो ये दो चेंजेज है। अगर मैं फाइनल लेवल की बात करूँ तो यहाँ पे कॉर्पोरेट एंड इकोनॉमिक लॉ है न्यू में जो आया है। पहले कॉर्पोरेट लॉ एंड कंप्लायंस था, तो यहाँ पे भी सिलेबस कंटेंट चेंज होने वाला है। इसके अलावा स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट पहले भी था, अब भी भी है, इसमें नो चेंजेज है। डायरेक्ट टैक्सेशन पहले भी था, अब भी, भी नो चेंजेज है। स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट पहले भी था और अब भी भी है स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट, बट इन्होंने डिसीजन मेकिंग वर्ड को रिड्यूस किया है, यहाँ से हटा दिया है। तो अब देखना ये है कि डिसीजन मेकिंग का पार्ट मुझे लगता है कि और इन डिटेल होना चाहिए न्यू सिलेबस में, यहाँ पे और ज़्यादा इन डिटेल हमें जैसे सी आई एम ए का कोर्स स्ट्रक्चर उस अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ चेंजेज लाने चाहिए। अब लाते हैं नहीं लाते हैं ओवर द टाइम हमें पता चलेगा। कॉस्ट एंड मैनेजमेंट ऑडिट पहले भी था, अब भी भी है। सी एफ आर पहले भी था, अब भी भी है। इनडायरेक्ट टैक्सेशन में भी कोई चेंजेस नहीं है। अब सिर्फ जो एक न्यू चेंजेस किया इन्होंने एक इलेक्टिव पेपर को ऐड ऑन कर दिया है। पेपर नंबर 20 में आपके पास पहले एक पेपर था जो strategic performance management and business valuation था, अब उसके यहाँ पे दो न्यू पेपर ऑल इंसर्ट हो गया और इन तीनों में से कोई एक पेपर आप चूज कर सकते हो बेस्ड ऑन योर इंटरेस्ट। तो risk management in banking and insurance इन्होंने नया पेपर लेके आए और एंटरप्रेन्योरशिप एंड स्टार्टअप्स का एक नया पेपर है। तो मुझे लगता है न्यू दो पेपर जो इन्होंने इंसर्ट किए वो अच्छा है, बट कहीं ना कहीं हम cost accounting and management accounting के ऊपर इन डिटेल जो फोकस होना चाहिए फाइनल लेवल पे, मुझे थोड़ा सा इसमें लैक लग रहा है जो अभी मैं कंटेंट देख रहा हूँ उस अकॉर्डिंग।
मुझे जहाँ तक उम्मीद है मार्केट में कैलकुलेशन बेस्ड कॉन्सेप्ट नहीं चलता है। अगर आप जितनी भी बड़ी कंपनीज को देखो सबके पास ऑलरेडी टूल्स होते हैं जो आपको सारा डाटा का काम करके दे देंगे। आपको एनालिटिक्स का काम आना चाहिए, आपको डिसीजन मेकिंग का काम आना चाहिए, तो वो पार्ट कहीं ना कहीं इसमें इन डिटेल इंक्लूड होना चाहिए। तो वो थोड़ा सा अभी मुझे कम लग रहा है उस पॉइंट ऑफ व्यू से। अ, बाकी ओवरऑल सिलेबस सही है, थोड़े बहुत चेंजेस और होने चाहिए थे जो नहीं हुए हैं फाइनल लेवल पे। इसके अलावा अगर हम बात करें कि बहुत सारे स्टूडेंट अभी ये सोचे होंगे, देखो इसका जो फर्स्ट अटेम्प्ट होगा जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में होगा। सो इसकी रजिस्ट्रेशन भी मुझे लगता है अगस्त सितंबर से इसकी स्टार्ट हो जाएगी इस ईयर में। इसकी registration and new books and और थिंग आपके पास सबके पास आ जाएंगे। अब बच्चों का डाउट ये होगा कि सर मैं अभी फाउंडेशन में हूँ, इंटर में हूँ, मुझे क्या करना चाहिए 2016 सिलेबस में, अभी इंटर में एडमिशन लूँ या नहीं लूँ, अभी मैंने फाउंडेशन क्वालिफाई किया है तो अभी मैंने इंटरमीडिएट क्वालिफाई किया है, तो मुझे क्या करना चाहिए, मुझे न्यू सिलेबस का वेट करना चाहिए या फिर एडमिशन लेना चाहिए। तो देखो मैं आपको ये बोलूँगा 2023 जून में अभी टाइम है। अगर आप ऑलरेडी फाउंडेशन क्वालिफाई किए हो तो आप इंटरमीडिएट 2016 सिलेबस में क्वालिफाई कर सकते हो। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का एक कॉन्सेप्ट आप सबने पढ़ा होगा, चाहे आप फाउंडेशन में हो, इंटर में हो, फाइनल में हो, आपको वेट नहीं करना चाहिए। आप जिस भी सिलेबस में अभी हो 2016 सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको अपने पेपर को क्वालिफाई कर लेना चाहिए। जब आप फाइनल में आओगे तब आप इसके ऊपर आप सोच सकते हो, अगर आप इंटरमीडिएट में हो, अभी आप इंटरमीडिएट के ऊपर फोकस करो। बहुत सारे स्टूडेंट्स का भी ये क्वेश्चन है कि सर हमारा न्यू सिलेबस आने से हमारे कैंपस में इम्पैक्ट आएगा, हमें कैंपस प्लेसमेंट नहीं मिलेगा, हमें पैकेज कम मिलेगा। तो ऐसा कुछ नहीं होता, सिलेबस कोई सा भी हो डिग्री सबको सेम मिलेगी। आपका, आपकी जो डिग्री की वैल्यू, जो मेरी डिग्री की वैल्यू है सेम आपकी भी डिग्री की वैल्यू होगी, चाहे और जिन्होंने पहले भी सीएमए क्वालिफाई किया उनकी भी डिग्री की वैल्यू सबकी सेम होगी। तो इसमें कोई चेंज नहीं होता। ओवर the time आपके पास जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा उतनी ज़्यादा आपकी वैल्यू इंक्रीज होगी और आपको उस अकॉर्डिंग कंपनीज पैसे ऑफर करेगी। तो ये कॉन्सेप्ट दिमाग से बिल्कुल निकाल दो कि न्यू सिलेबस से आने से आपकी वैल्यू खत्म हो जाएगी। मैंने 2012 सिलेबस में अपना इंटरमीडिएट एंड फाउंडेशन क्वालिफाई किया था एंड 2016 सिलेबस में मैंने अपना फाइनल क्वालिफाई किया था। तो मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ इंपैक्ट आता है। और कभी भी कंपनी आपसे ये नहीं पूछेगी कि आपने न्यू सिलेबस में क्वालिफाई किया या ओल्ड सिलेबस में क्वालिफाई किया, ऐसा क्वेश्चन कभी भी कंपनी नहीं पूछती। वो बस सीएमए देखती है और आपके नॉलेज ये देखती है, इसके बेसिस में ही आपका सिलेक्शन होता है। आपका सिलेबस के बेसिस पे सिलेक्शन कभी भी कंपनी नहीं करती। तो ये कॉन्सेप्ट तो आप दिमाग से निकाल दो। तो आप जिस भी अभी आप अटेम्प्ट देने वाले हो, आप ओल्ड सिलेबस में दो, 2016 सिलेबस में दो, ट्राई ये करो कि जल्द से जल्द बस सीएमए क्वालिफाई करने का, that's it. इसके अलावा और कुछ नहीं आपको सोचना चाहिए कि न्यू सिलेबस का आपके ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा।
ओवर द टाइम चीज़ों को अच्छे करने के लिए इंस्टीट्यूट अपडेट करते रहती है। अगर आप उसके पार्ट बनते हो तो भी अच्छा है, नहीं बनते हो तो आप खुद से करो। मैं जब सी में क्वालिफाई किया था उस समय सर्विस टैक्स वैट था, कस्टम था, तो अभी तो पूरा जीएसटी वेस्ट आ चुका है। ओवर द टाइम मैंने जीएसटी पढ़ा एंड जीएसटी में मैंने नॉलेज गेन किया। बहुत सारे लोग जो प्रैक्टिस कर रहे थे बीस साल से इसमें सर्विस टैक्स वैट में प्रैक्टिस कर रहे थे, लेकिन जब जीएसटी आया तो पिछले पाँच साल से जीएसटी में प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो changes is the part of life. लेकिन अगर हम चेंज सोच के अगर वो बीस साल पहले सर्विस टैक्स और वैट पे काम नहीं कर रहे होते तो आज वो जीएसटी में भी काम नहीं कर पाते। तो उन्होंने उसी टाइम अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट की, उन्होंने ये थोड़ी वेट किया कि ये जीएसटी लाने का कॉन्सेप्ट तो काफी टाइम पहले से चल रहा था कि जब जीएसटी आएगा तब हम अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे। ऐसा कोई सोच के नहीं चलता। आपके पास एक टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कॉन्सेप्ट है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का कॉन्सेप्ट है। आप अपने टाइम सेव करो, सीएमए क्वालिफाई करो जिस भी टाइम में आपका हो रहा है, और उसी टाइम के कैंपस के ऊपर फोकस करो। कोई चेंजेस नहीं आने वाला, कोई इंपैक्ट नहीं आने वाला न्यू सिलेबस से आपके ऊपर। बट हाँ, जो बच्चे न्यू सिलेबस में जब जाएंगे उनके लिए उनको उसी अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। That's all about this things. मुझे लगता है कि सारी चीज़ें कंक्लूड हो गई है, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching this video. Bye, take care and best of luck.